पर लोग क्या कह रहें? कह रहें हाई हाई री मोदी सरकार कभी पान पकोड़े और कभी चौकीदार सचाई यही है दोस्तो फ्लॉप हुई ब्रांड के को बेचने के लिए बार बार नाम पैकेट का रंग और लोगो बदलना पड़ता है भाजप्पा की आतम मुग्ध प्रोपगेंडा सरकार के पास भी धरातल को में दिखाने को कुछ है नहीं और इसलिए उन्हें मोदी जी की विफलताओं को छुपाने के लिए बार बार ब्रेंडिंग और री ब्रेंडिंग करनी पड़ती है क्योंकि और देखिए कितनी बार करनी पड़ी है 2013 में कहा असी लाख करोड काला धन सो दिन में वापिस लाएंगे इसलिए मुझे चुनिए 2013 में फिर कहा पंद्रा पंद्रा लाख सब के खाते में जमा करवाएंगे इसलिए उनको चुनिए 2014 में कहा अच्छे दिन आने वाले हैं 2015 में कहा सबका साथ सबका विकास 2016 में कहा न्यू इंडिया बनाएंगे 2017 में कहा मेरा देश बदल रहा है 2018 में कहा साफ नियत सही विकास 2019 में कह रहे हैं मैं भी चौकीदार अपनी निश्चित हार से बुखलाए और घबराए मोदी जी अपने चुनावी नारे को इतनी बार बदल चुके हैं जितनी बार उन्होंने दस लाख का सूट और अपने पांच हजार परीधान भी नहीं बदले होंगे कॉंग्रेस सद्धक शिरी राहूल गांधी ने जब प्रधान मंतरी मोदी के चोरों का चौकीदार होने की सचाई जग जाहिर कर दी जब धोल की पूल खुल गई और राफेल की चोरी पकड़ी गई तो अब चोरों का चौकीदार नया ढोंग रच रहा है गरीबों से चोरी कर अमीरों के खाते में डालना मोदी जी की नीती रही है इसलिए तो पूरे देश में चोकीदार चोर है का नारा गुंज रहा है क्योंकि इस चोकीदार की दाड़ी में तिनका है सारा देश पुकार पुकार कर कह रहा है जिसने राफेल में चोरी की वो चोकीदार चोर है जिसने जैशाह पेको 80 करोड बनवा दिया वो चोकीदार चोर है जिसने विजे माल्या को देश से भगाया वो चोकीदार चोर है जिसने चोटे मोदी नीरव मोदी वे उसके मामा मेहूल चोकसी से बैंकों का 26 हजार करोड लुटवाया वो चोकीदार चोर है जिसने देश के बैंकों से ठगी करने वाले लोगों के हाथों से एक लाख करोड लुटवाया वो चोकीदार चोर है जिसने बीस हजार करोड का जीएस पीसी घोटाला करवाया वो चोकीदार चोर है जिसने छोटा मोदी नंबर एक ललित मोदी को देश से भगाया वे विदेशी पासपोर्ट भी दिलवाया वो चोकीदार चोर है जिसकी पार्टी के अध्यक्ष के बैंक में नोट बल्दी के चलते चुनिंदा लोगों ने पाँच दिन में 745 करोड पैसा जमा करवाया वो चोकीदार चोर है जिसने मुठी भर पुंजी पती मित्रों का 3,17,000 करोड बैंक करज माफ करवाया वो चोकीदार चोर है जिसने 36,000 करोड के 36 गड़ पीडियेस घोटाले की जाच में अड़ंगा अड़ाया वो चोकीदार चोर है जिसने 79,381 करोड रुपे के स्पेक्टरम घोटालों को दबाया वो चोकीदार चोर है और जिसने देश में संस्थागत भ्रष्टाचार करवाया वो चोकीदार चोर है और वो लोग आज खुद को चोरों के चोकीदार को की वहवाही करने से ठक नहीं रहे दोस्तों पवित्र गरंत रामायन में लिखा रावन आया था साधू बनकर मारीच आया था हिरन बनकर कालनेमी आया था रिशी बनकर लूट पाट और अपहरण के उदेश्य से यूग यूगांतर से चलने वाले भेश बदल कर आते रहे हैं और वर्तमान में भी अली बाबा यानि मोदी बाबा और चालिस चोरों की टोली है जो अपने नाम के आगे चौकीदार लगा कर घूम रही है और आखिर में मोदी जी हम आपको ये कहेंगे कि चौकीदार तो सिरफ जैसा प्रियांका जी ने कहा चौकीदार तो सिर्फ अमीर लोग रख पाते हैं किसान, शोशित, वन्चित, खेत मजदूर, पत्रकार, मद्यमवर गिये लोग ये तो चौकीदार रखते ही नहीं चौकीदार ने ना केवल राफेल में चोरी की है बलके पांच साल में पांच साल से की है युवाओं की नौकरियों की चोरी, किसान के उचित दाम की चोरी महिला सुरक्षा वे उनकी हिस्सेदारी की चोरी